देश हित की बात, मातृभूमि न्यूज के साथ।
मुंडकिया ग्राम सेवा सहकारी समिति के व्यवस्थापक पर लगाए आरोपों को बताया निराधार। छबड़ा छबड़ा उपखंड के मुंडकिया गांव के ग्रामीणों ने शनिवार को उपखंड अधिकारी को ज्ञापन देकर मुंडकिया ग्राम सेवा सहकारी समिति में कार्यरत व्यवस्थापक पर लगाए गए आरोपों को निराधार बताया है तथा उन्हें यथावत रखने की मांग की है। मुंडला के ग्रामीणों ने एसडीएम को दिए ज्ञापन में बताया कि सभी ग्रामवासी मुंडकिया ग्राम सेवा सहकारी समिति लिमिटेड के वर्तमान में कार्यरत व्यवस्थापक जोधराज सिंह हाड़ा की समिति में कार्यशैली से काफी प्रसन्न है। हम उनके कार्य की प्रशंसा करते हैं। ग्राम में एक राजनीतिक द्वेषता के कारण उक्त व्यवस्थापक पर अनर्गल आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं, जिससे उनका कोई लेना देना नहीं है। एनएसयूआई नगर अध्यक्ष के जन्मदिन पर किए फल वितरित। छबड़ा एनएसयूआई के छबड़ा नगर अध्यक्ष पंकज शर्मा का जन्मदिन शनिवार को कांग्रेस नेताओं व एनएसयूआई नेताओं ने छबड़ा चिकित्सालय में फल वितरित कर मनाया। यूथ कांग्रेस जिला महासचिव संजय सेन ने बताया कि शनिवार को एनएसयूआई के नगर अध्यक्ष पंकज शर्मा के जन्मदिन के अवसर पर कांग्रेस व एनएसयूआई के नेताओं ने छबड़ा चिकित्सालय में मरीजों, राजकीय महाविद्यालय व कस्बे की कच्ची बस्तियों में जाकर फल वितरित किए। इस दौरान पार्षद हसान खान, पार्षद शाकिर खान, पार्षद भगवानलाल कोली, पार्षद सलमान खान, पार्षद प्रतिनिधि अजय तेजस्वी, छात्र संघ अध्यक्ष नीलेश नागर, पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष हिमांशु शर्मा, राजकुमार शर्मा, देवेंद्र मेहता व मोहम्मद सैफ सहित अन्य कई कार्यकर्ता उपस्थित रहे। अवैध धारदार हथियार लेकर घूमने के दोषी को अदालत ने सुनाई सजा। छबड़ा एसडीएम कोर्ट क्रम एक छबड़ा ने शनिवार को अवैध धारदार हथियार लेकर घूमने के चार माह पुराने मामले का निस्तारण करते हुए एक आरोपी को दोषी मानते हुए एक वर्ष का साधारण कारावास, एक हजार रुपये जुर्माना व अदम अदायगी एक माह की सजा सुनाई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार 24 अगस्त 2021 को ककरवा गांव निवासी सुरेश को पुलिस ने गश्त के दौरान धारदार छुरा लेकर घूमते हुए गिरफ्तार किया था। राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा इकतालीसवीं छात्र कला प्रदर्शनी के पुरस्कारों की घोषणा। छबड़ा के निवासी युवा चित्रकार दीपक सोनी की कलाकृति का भी चयन। छबड़ा राजस्थान ललित कला अकादमी ने हाल ही में इकतालीसवीं छात्र कला प्रदर्शनी के पुरस्कारों की घोषणा की, जिसमें निर्णायक मंडल ने राज्य के विजेता दस कला विद्यार्थियों के नाम घोषित किए, जिसमें छबड़ा के युवा चित्रकार दीपक सोनी की कलाकृति सपनों की डोर का भी चयन किया गया। दीपक ने अपने चित्र में नृत्य की मुद्राओं तथा थ्री डी डोर को चित्रित किया व मिक्स मीडिया माध्यम में चित्र बनाया, जिसमें वह सपनों की डोर को संभाले रखने का संदेश अर्थात सपनों को प्रत्यक्ष रूप देने का संदेश देते हैं। इस इकतालीसवीं छात्र कला प्रदर्शनी का आयोजन 20 दिसंबर 2021 को जयपुर में किया जाएगा, जिसके उद्घाटन समारोह में छबड़ा के चित्रकार दीपक सोनी को राज्य विद्यार्थी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ते रहिए देश हित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ। आप सभी का हार्दिक आभार, धन्यवाद।